Salient features, important character, diagnostic character, key character किन के? Acanthaceae के, Lamiaceae के, chenopodiaceae के और यूफोरबिएसी के। ये चार फैमिलीज हमने ली है। आगे के वीडियोस में आपको रिमेनिंग फैमिलीज भी मिलने वाली हैं। Acanthaceae को बोलते हैं एकेंथस फैमिली, और Lamiaceae यानी कि mint family जिसमें तुलसी आती है, और chenopodiaceae गूज फुट फैमिली जिसमें बथुआ आता है, और यूफोरबिएसी के तो बहुत सारे प्लांट हैं, हम आगे देखेंगे। यहाँ पर रिपीट करूँ कि अगर क्वेश्चन आता है वेजिटेटिव कैरेक्टर पे तो आपको लिखना है रूट, स्टेम और लीफ के बारे में। अगर क्वेश्चन आता है फ्लोरल कैरेक्टर पे तो आपको लिखना है इन्फ्लोरेसेंस और फ्लावर के बारे में। और फ्लावर में आपको क्या लिखना है? के, सी, ए, जी और फ्रूट, यानी कि कैलिक्स बाह्य दल, कोरोला दल, एंड्रोसियम यानी कि पुमंग, गायनोसियम यानी कि जायंग और फल के बारे में आपको यहाँ पे लिखना होता है। यह ज़रूरी इसलिए है कि स्टूडेंट को मैंने देखा कि क्वेश्चन पूछा है फ्लोरल कैरेक्टर पे और बच्चा लिख के जा रहा है रूट के बारे में, स्टेम के बारे में, जो कि गलत हो जाता है। नमस्कार, मैं doctor Praveen Mohil, assistant professor, university Maharaja college. More than 20 year से मैं आप जैसे स्टूडेंट से सीख रहा हूँ। यहाँ मेरा वीडियो बनाने का मकसद जो है वो कि 90% किताबों में स्टूडेंट को पता नहीं चलता कि इम्पोर्टेंट कैरेक्टर कौन से हैं, और एग्जाम में क्वेश्चन इम्पोर्टेंट कैरेक्टर पर ही आता है या की कैरेक्टर पे आता है या diagnostic कैरेक्टर पे आता है कि आपको लिखना क्या है। या फिर जब आप फैमिलीज को पढ़ रहे हैं, आप तैयारी कर रहे हैं, अभी आपके एग्जाम आने वाले हैं, तो आपको कौन कौन सी लाइन पे फोकस करना है। तो आपको कौन कौन सी लाइन पे फोकस करना है वो ये देखिए। पहला पॉइंट, लीव्स ऑपोजिट और स्टिप्यूल एब्सेंट, ये Acanthaceae का कैरेक्टर है पहला। दूसरा, flower zygomorphic with prominent bract और ब्रैक्टियोल। यहाँ पे ब्रैक्ट और ब्रैक्टियोल बहुत अच्छे से दिखाई देते हैं। इस पे आपको मेरे यूट्यूब चैनल पे वीडियो मिलेगा ब्रैक्ट और ब्रैक्टियोल का, जो आप सब स्टूडेंट ने बहुत पसंद किया है और बहुत सिंपल सा वीडियो मैंने पहले बनाया था। के बारे में स्टेमन 2 या 4 होते हैं। Anther lobe unequal in size, ये कैरेक्टर बहुत इंपॉर्टेंट है कि एंथर लोब अनइक्वल, बहुत कम फैमिलीज में आपको ये मिलेगा। फिर अगला कैरेक्टर लिखेंगे आप carpel 4, ovary superior, 2 chambered ovary है, इसको हम बाइलोक्यूलर कहते हैं, ओव्यूल 4 और मोर, और फिर फ्रूट एक कैप्सूल और सीड विथ जैकुलेट।
seed with ejaculator. देखिए ये वर्ड जो है ये वाला चीज़ होती है, ठीक है, ये जैकुलेटर है। अब इसमें आप देखो ध्यान से, ये है क्या, ये देखो आप, ये जैकुलेटर है ये वाला, ठीक है। तो ये जैकुलेटर का मिलना यहाँ का खास बात होती है। याद रखिएगा कि इसके दो नाम हैं, Lamiaceae और लेबिएटी, दोनों ही सही हैं। ICBN की वीडियो में आपको इसका रीजन भी मिल जाएगा। तो देखिए इसमें क्या लिखना है, एरोमेटिक। आपने देखना कि तुलसी आपके आसपास लगी होगी, तुलसी में आप देखो कि बहुत अच्छी सी स्मेल आती है, इसलिए इसको बोलते हैं aromatic family. Number 2, stem 4 angled, यानी कि स्टेम आप देखोगे तो 4 एंगल मिलेंगे, नॉन ग्लैंडुलर हेयर होंगे और मल्टीसेलुलर, मल्टीसेलुलर तो स्टेम में मिलते ही हैं। नेक्स्ट पॉइंट आपको क्या लिखना है, लीव्स के बारे में जो अपोजिट होती हैं और स्टिप्यूल एब्सेंट है। Inflorescence verticillaster, this is most important character, this is most important character. Stamen 2 to 4 normal, carpel 2, ovary superior, 2 chamber, finally 4 chamber due to false septum. ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि ओवरी पहले 2 चैम्बर होती है, फिर वो फॉल्स सेप्टम से 4 चैम्बर बन जाती हैं। और ओवरी डीपली लॉब्ड, जिसको बोलते हैं गाइनोबेसिक स्टाइल, ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है gynobasic style. And last character आपको फोकस करना है, fruit schizocarpic breaking into 4 nutlet. कि जब भी आप Lamiaceae फैमिली पढ़ो तो इन पॉइंट्स पे विशेष ध्यान देना है। अब हम आ गए हैं गूज फुट फैमिली। हर्ब्स और स्मॉल श्रब हैं। पहली लाइन देखिए, ये हर्ब है और स्मॉल श्रब हैं और ये सेलाइन हैबिटेट में मिलते हैं, ये सेलाइन हैबिटेट में मिलते हैं। इसके बाद आपको क्या ध्यान रखना है, फ्लावर्स जो बहुत छोटे होते हैं और हरे ही दिखाई देते हैं, और ब्रैक्ट्स और पेरियंथ दोनों हर्बेसियस यानी कि ग्रीन होते हैं, दोनों ग्रीन। स्टेमन जो है वो opposite to perianth lobe and सारे फर्टाइल होते हैं और सारे एक जैसे होते हैं। और इसमें कार्पल 2 और ओवरी सुपीरियर, और जो इसका फ्रूट है ये नट होता है जो कि परसिस्टेंट पेरियंथ से कवर्ड रहता है। This is about Chenopodiaceae. इसका एग्जाम्पल है बथुआ। ये देखो, ये आपको देख के याद आ रहा है, इसको आप कहेंगे कि सर ये तो आंवला है। बिल्कुल सही पहचान आपने, आंवला है। ये आपने असल तो प्लांट नहीं देखा होगा राजस्थान में, बट इसको देख के कुछ याद जरूर आ रहा है। हाँ बिल्कुल, ये रबर प्लांट।
रबर प्लांट आपको दिखाई दे गया, आंवला आपको दिखाई दे, इसका मतलब हम किस फैमिली की बात कर रहे हैं? यूफोरबिएसी की। वेरी गुड, सही पहचाना। और देखिए यूफोरबिएसी में आपको किन चीज़ों पे ध्यान देना है, वो कि प्लांट हैं वो जिस पे मिल्की लेटेक्स मिलेगा आपको, लीव्स अल्टरनेट होंगी और इन्फ्लोरेसेंस साइथियम होगा। इन्फ्लोरेसेंस वैसे बहुत वैरायटी मिलेगी बट आपको साइथियम पे ही फोकस करना है। फ्लावर्स हैं वो यूनिसेक्सुअल, कार्पल 3, ovary superior, 3 chambered, ovule with caruncle. ठीक है, ये इसको मैंने अलग से दिया है, ये आप जब इसको आप अलग से पढ़ लीजिएगा, ये इम्पोर्टेंट है जो कि यहाँ पे सीड के साथ मिलता है। हाँ, अब तक आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो चाहूँगा कि लाइक कर दें। आपको लगता है कि किसी की मदद कर सकता है तो आप वहाँ तक शेयर कर दें, और आपका सवाल हो तो इस मेल आईडी पे मेरे को भेज दें। और चूँकि मैं ऐसे ही वीडियो बनाता रहता हूँ तो मैं चाहूँगा कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें। Thank you.